Top five best five G smartphones under thirteen thousand rupees. जी हाँ दोस्तों, आज के समय पर इस प्राइस पॉइंट के अंदर आपको काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आपको बढ़िया स्पेसिफिकेशन, दमदार फीचर्स और तो और फाइव जी का सपोर्ट भी दिया गया है। लेकिन उन सभी में से आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा, तो दोस्तों ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। और गाइस, आज की वीडियो डेफिनेटली आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है राम और Gadgets News hindi पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस लिस्ट को और बात करते हैं सबसे पहले उन यूजर्स की जो कि बारह से तेरह हज़ार रुपये के अंदर एक अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं, साथ में उन्हें अच्छा कैमरा, अच्छी डिज़ाइन और अच्छी परफॉर्मेंस वगैरह भी चाहिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Realme का Narzo sixty X five G. बात करें इस फ़ोन की तो ये फ़ोन आपको प्लास्टिक बिल्ड पर मिलता है, पर बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन दोनों ही फ़ोन के यहाँ पर बहुत अच्छे दिए गए हैं। बैक साइड में आपको यहाँ पर ग्लिटरी डिज़ाइन देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। साथ ही साथ दोस्तों ये फ़ोन सेवन पॉइंट नाइन मिलीमीटर की थिकनेस और एक सौ नब्बे ग्राम के साथ में आता है, यानी काफ़ी लाइट वेट और काफ़ी स्लिम भी है। चलिए बढ़ते आगे और बात करते हैं अब यहाँ पर फ़ोन के डिस्प्ले की। तो इस फ़ोन के अंदर आपको मिलती है six point seven two inches की एक बड़ी सी फुल एच डी प्लस वाली I P S L C D panel. साथ ही आपको यहाँ पर सिक्स एटी नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक की हाई रिफ्रेश रेट और वन एटी हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट भी दी गई है। सो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फ़ोन के कैमरास की। तो बैक साइड में आपको यहाँ पर दो कैमरास मिल जाएंगे। मेन कैमरा लगा हुआ है पचास मेगापिक्सल का जो कि F one point eight aperture के साथ में आता है। साथ ही में दो मेगापिक्सल का आपको एफ टू पॉइंट फोर का एक डेप्थ सेंसर दिया गया है। इसके अलावा आपको यहाँ पर आठ मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर मिल जाता है। कैमरा सेटअप फ़ोन का यहाँ पर अच्छा है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर डे लाइट में फोटोज़ भी काफ़ी कमाल की मिलती हैं। वैसे फ़ोन का नाइट मोड भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर लेता है। वीडियो की बात करें तो आप यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों ही कैमरा से फुल एच डी की वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे up to thirty F P S. So camera से भी आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली। चलिए अब बात कर लेते हैं फ़ोन के प्रोसेसर की। तो दोस्तों इस फोन के अंदर आपको एक लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिल जाता है, six N M base MediaTek Dimensity sixty one hundred plus का चिपसेट। अच्छी बात यह है दोस्तों कि ये प्रोसेसर रियल टाइम में बहुत ही ज़्यादा स्टेबल है और साथ ही साथ आपको यहाँ पर चार लाख के आसपास ऑन टू स्कोर भी निकाल कर देता है। वैसे गेमिंग के लिए आपको यहाँ पर आम Mali G fifty seven M C two का दो कोर का जी पी यू मिल जाता है जो कि आपको यहाँ पर हाई सेटिंग पर काफ़ी अच्छी गेमिंग कराने में भी कैपेबल है। साथ ही साथ फोन के अंदर L P D D R four X की रैम और U F S two point one का स्टोरेज भी दिया गया है। सो ओवरऑल दोस्तों प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको परफॉर्मेंस में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब बात करते हैं फ़ोन के पावर हाउस की। तो बैक साइड में आपको यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। Phone thirty three watt charging को सपोर्ट करता है। चार्जर बॉक्स के अंदर और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट भी आपको दी गई है। वैसे अगर हम बैटरी बैकअप की बात करें तो आपको यहाँ पर ईजिली एक दिन का बैकअप भी देखने को मिल जाता है, तो ये भी अच्छी बात है।
चलिए अब कुछ एडवांस फीचर्स की बात कर लें तो यहाँ पर आपको मिलता है एक side mounted fingerprint sensor, three point five mm का jack, single bottom firing speakers दिए गए हैं, लेकिन ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी और लाउड है। वैसे कार्ड स्लॉट की बात करें तो आपको यहाँ पर ट्रिपल कार्ड का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो आप यहाँ पर एक साथ में दो फाइव जी सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और साथ ही साथ दोस्तों ये स्मार्टफोन लेटेस्ट एंड्रॉइड थर्टीन पर आपको मिलेगा, जहां पर आपको मिलता है रियलमी का U I four point zero. But problem यहाँ पर यह है कि आपको यहाँ पर पहले से ही काफ़ी सारे प्री इंस्टॉल ब्लॉटवेयर्स देखने को मिल जाते हैं। हालांकि आप उन्हें निकाल तो सकते हैं लेकिन पहले से आते हैं तो ये थोड़ा सा डिसअपॉइंट करता है। रही बात फाइव जी बैंड्स की, तो ये smartphone up to nine five G bands को सपोर्ट करता है, तो यहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। सो अगर आप रियलमी की तरफ से कम प्राइस पर एक अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन एक्सपेक्ट कर रहे थे तो आप डेफिनेटली इस फोन की तरफ देख सकते हैं। बात कर ले प्राइसिंग की, तो चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के लिए आपको पे करने पड़ेंगे बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं लिस्ट के अगले फ़ोन की। सो दोस्तों अगला स्मार्टफोन भी इस प्राइस पॉइंट के अंदर आने वाला काफ़ी कमाल का पैकेज है। जी हाँ, अगर आप अच्छे कैमरास और अच्छी परफॉर्मेंस वगैरह भी ढूंढ रहे हैं तो आप इस फोन की तरफ देख सकते हैं। और ये फोन है यहाँ पर नोट थर्टी फाइव जी। बात करें इस फोन की दोस्तों, तो ये फोन चीप प्राइस पर आपको बहुत ही कमाल की बिल्ड क्वालिटी देता है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन आपको ग्लास बिल्ड के साथ में मिलेगा और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक वेगन लेदर वाला वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है फोन की वो यहाँ पर टॉप नॉच मिलती है। डिस्प्ले की बात करें तो फोन के अंदर लगी हुई six point seven eight inches की फुल एच डी प्लस वाली I P S L C D panel, पाँच सौ अस्सी निट्स की आपको यहाँ पर ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। तो इंडोर और आउटडोर में विजिबिलिटी की आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं होने वाली और पॉसिबली आपको यहाँ पर एन ई जी का प्रोटेक्शन दिया गया है। रही बात गेमिंग की, तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक की हाई रिफ्रेश रेट और टू फोर्टी हर्ट्ज की आपको यहाँ पर टच सैम्पलिंग रेट मिलती है। हालांकि डिस्प्ले क्वालिटी I P S है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी दोस्तों वो बहुत ही कमाल की है। बात करें कैमरास की, तो आपको यहाँ पर बैक साइड में तीन कैमरास दिए गए हैं। मेन कैमरा है एक सौ आठ मेगापिक्सल का, जो कि F one point seven five aperture के साथ में आता है। साथ ही में दो मेगापिक्सल का आपको डेप्थ दिया गया है और आपको यहाँ पर एक Q V G S sensor भी देखने को मिलेगा। बैक कैमरा मॉड्यूल आपको हालांकि थोड़ा सा डिसेंट देखने को मिलता है, लेकिन कैमरा क्वालिटी फोन की अच्छी है। डे लाइट में आपको फोटोज में कोई शिकायत नहीं आती। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में आपको मिलता है सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर, जहां पर आपको ड्यूअल एल ई डी फ्लैश भी देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल आपको यहाँ पर एक डिसेंट सेल्फी कैमरा भी मिल जाता है। बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शंस की, तो बैक कैमरा से आपको यहाँ पर टू के तक की वीडियो का रिकॉर्डिंग ऑप्शन मिल जाएगा up to thirty F P S और फ्रंट कैमरा से आप यहाँ पर फुल एच डी की वीडियो को रिकॉर्ड कर पाएंगे up to thirty F P S. चलिए आगे बढ़ते और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन की परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों इस फोन के अंदर आपको एक लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिलता है, six N M base MediaTek Dimensity का सिक्स जीरो एट जीरो का चिपसेट। और दोस्तों ये जो चिपसेट है ये आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल कर देता है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन ऑन पर लगभग चार लाख के आसपास स्कोर कर जाता है। साथ ही साथ आपको गेमिंग के लिए यहाँ पर दिया गया G fifty seven M C two का दो कोर का जी पी यू, जो कि आपको बहुत अच्छी लेवल की गेमिंग भी करा देता है। तो अगर आप यहाँ पर हल्की फुल्की वीडियो एडिटिंग जैसे टास्क वगैरह भी करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर ईजिली कर सकते हैं। वैसे इस फोन के अंदर आपको L P D D R four S की रैम और U F S two point two वाला स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है दोस्तों वो आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है।
बात करें अब यहाँ पर फोन के पावर हाउस की, तो यहाँ पर आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। साथ ही साथ ये फोन पैंतालीस वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। चार्जर आपको बॉक्स के अंदर और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट मिल जाती है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको बाईपास चार्जिंग का सिस्टम भी देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से गेमिंग के समय पर अगर आप इस फोन को चार्ज करते हैं तो दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ये काफ़ी कम हीट होता है। और अगर आप चाहें तो इस डिवाइस की मदद से अपनी और किसी डिवाइस को भी चार्ज कर सकते हैं, तो ये भी अच्छी बात है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ अदर फीचर्स की। तो यहाँ पर आपको मिलता है एक side mounted fingerprint sensor, three point five M M का जैक, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स, जहाँ पर आपको J B L tuned speakers देखने को मिलते हैं, यानी कि जो आउटपुट है दोस्तों वो तो यहाँ पर काफ़ी कमाल के हैं। रही बात यहाँ पर कार्ड ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको मिलता है ट्रिपल कार्ड का ऑप्शन और साथ ही साथ ये फोन आता है लेटेस्ट एंड्रॉइड थर्टीन पर। और बात करें दोस्तों यहाँ पर फाइव जी बैंड्स की, तो ये smartphone up to fourteen five G bands को सपोर्ट करता है, तो ये भी काफ़ी कमाल की बात है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो चार जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के लिए आपको पे करने पड़ेंगे तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, बट बैंक ऑफर्स पर ये फोन आपको मिल जाएगा बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये कीमत पर। सो आप चाहें तो इसे भी देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी कमाल का पैकेज है। बट अगर आप इस प्राइस पॉइंट के अंदर ऐसा फोन ढूंढ रहे हैं जहां पर आपको अच्छी परफॉर्मेंस भी मिले और साथ ही साथ वो स्मार्टफोन नॉन चाइनीज हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लावा का स्टॉर्म फाइव जी। बात करें इस फोन की दोस्तों, तो ये स्मार्टफोन आपको यहाँ पर ग्लास बिल्ड के साथ में मिलता है। जी हाँ, फ्रंट और बैक साइड में आपको यहाँ पर ग्लास का सपोर्ट मिलता है। साथ ही साथ ये स्मार्टफोन नाइन एम एम की थिकनेस और दो सौ अट्ठारह ग्राम वेट के साथ में आता है। सो देखा जाए तो फोन थोड़ा सा बल्कि है, बट गाइस यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन दोनों ही फोन के यहाँ पर काफी अच्छे दिए गए हैं। अब बात करते हैं फोन के डिस्प्ले की, तो इस फोन के अंदर आपको मिलती है six point seven eight inches की एक फुल एच डी प्लस वाली I P S L C D panel, पाँच सौ अस्सी नीट्स तक की ब्राइटनेस, तो इंडोर और आउटडोर में विजिबिलिटी की आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली है। और अच्छी बात है कि ये phone Widevine L one के सपोर्ट के साथ में आता है, तो आप यहाँ पर एच डी कंटेंट वगैरह भी स्ट्रीम कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, स्मार्टफोन के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक की हाई रिफ्रेश रेट और टू फोर्टी हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट मिलती है। सो इस प्राइस पॉइंट के अंदर देखेंगे भाई, तो अगर आप फाइव जी स्मार्टफोन से कंपेयर करेंगे तो आपको यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी मिल रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के कैमरास की। तो इस फोन के बैक में आपको दो कैमरास मिलते हैं। मेन कैमरा लगा हुआ है पचास मेगापिक्सल का और आठ मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर एक अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है और बाकी के सारे यूजलेस सेंसर यहाँ पर आपको नहीं दिए गए। फ्रंट में आपको मिलता है सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर जो कि पंच होल के साथ में आता है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। सो ओवरऑल दोस्तों फोन का कैमरा सेटअप तो अच्छा है, लेकिन अगर हम इमेज क्वालिटी की बात करें तो आपको यहाँ पर इमेज क्वालिटी थोड़ी सी डिसेंट टाइप की मिलती है, जिसे आप अबो एवरेज कह सकते हैं। वीडियो आउटपुट की बात करें तो बैक कैमरा से आप यहाँ पर टू के तक की वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं up to thirty F P S, तो ये काफी अच्छी बात है। सो कैमरा के मामले में ये स्मार्टफोन आपको अबो एवरेज देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं फोन की परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों इस फोन के अंदर आपको मिलता है six N M base MediaTek Dimensity six zero eight zero का चिपसेट और यहाँ पर आपको ARM Mali G fifty seven M C two का दो कोर का जीपीयू देखने को मिल जाता है। और गाइज ये चिपसेट काफी अच्छा है क्योंकि ये स्मार्टफोन AnTuTu पर लगभग फोर पॉइंट फोर लाख के आसपास स्कोर भी करता है। सो देखा जाए तो आप यहाँ पर मीडियम से लेकर के हाई लेवल तक की सेटिंग पर गेमिंग वगैरह कर सकते हैं, तो ये अच्छी बात है। और इन सभी के अलावा L P D D R four X की रैम और U F S two point two का स्टोरेज दिया गया है। सो प्राइस पॉइंट को कंसीडर करते हुए आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस में कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। अब बात करते हैं फोन के पावर हाउस की, तो बैक साइड में आपको यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है और यहाँ पर अगर हम यूजेस की बात करें तो आपको यहाँ पर एक दिन का बैकअप बहुत आराम से निकाल कर देगी। साथ ही साथ ये फोन तैंतीस what charging को सपोर्ट करता है चार्जर बॉक्स के अंदर और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट भी आपको दी गई है। सो बैटरी मॉड्यूल फोन का यहाँ पर अच्छा दिया गया है। अब बात कर लेते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो इस फोन के अंदर आपको मिलता है एक side mounted fingerprint sensor, three point five M M का jack, single bottom firing speaker है जिसकी ऑडियो क्वालिटी आपको यहाँ पर थोड़ी सी डिसेंट देखने को मिलेगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर ट्रिपल कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ पर एक साथ में दो फाइव जी सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और साथ ही साथ आपको यहाँ पर कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। बस दोस्तों यहाँ पर एक ही दिक्कत है कि ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर लॉन्च किया गया है, जबकि एंड्रॉइड फोर्टीन काफी सारे स्मार्टफोन्स के अंदर देखने को मिल रहा है और आपको यहाँ पर सिर्फ एक ही मेजर अपडेट मिलेगा, यानी कि एंड्रॉइड फोर्टीन का अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगा और दो साल के आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पैचेस देखने को मिलेंगे। रही बात फाइव जी बैंड्स की, तो ये smartphone up to eight five G bands को सपोर्ट करता है। सो देखा जाए तो इस प्राइस पॉइंट के अंदर आने वाला काफी अच्छा पैकेज है। चलिए अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के लिए आपको पे करने पड़ेंगे तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। बट बट गाइस इस समय स्मार्टफोन पर काफी सारे ऑफर्स भी आपको मिल रहे हैं, तो उन्हें अप्लाई करके इफेक्टिवली ये फोन आप परचेस कर पाएंगे सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार रुपये की कीमत पर। और दोस्तों अगर हम बात करें अब उन यूजर्स की जिन्हें स्टॉक you आई चाहिए, अच्छे फाइव जी बैंड चाहिए, अच्छे कैमरा, अच्छी परफॉर्मेंस और यूं कहें कि इस प्राइस पॉइंट के अंदर best value for money phone चाहिए, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मोटो का G fifty four five G. बात करें इस फोन की गाइस, तो हमें लगभग इस प्राइस पॉइंट के अंदर सभी स्मार्टफोन प्लास्टिक बिल्ड पर ही मिल जाते हैं और ये स्मार्टफोन भी प्लास्टिक बिल्ड पर ही बना हुआ है। लेकिन इस फोन के अंदर पी एम एम ए का मटेरियल यूज किया गया है जो कि आपको स्लाइटली बेटर देखने को मिलता है प्लास्टिक से। सो ओवरऑल जो फोन की बिल्ड क्वालिटी है वो काफी अच्छी है। साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन नाइन एम एम की थिकनेस और वन नाइंटी टू ग्राम्स के साथ में आता है, तो थोड़ा सा खाया पिया हुआ जरूर है और साथ ही साथ आपको यहाँ पर हल्के फुल्के वाटर और डस्ट का प्रोटेक्शन भी मिलता है, तो बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के मेन फीचर्स की। तो इस फोन के अंदर आपको मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली I P S L C D panel. साथ ही आपको यहाँ पर फाइव एटी नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, जिससे इंडोर और आउटडोर में विजिबिलिटी की आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं होने वाली है। H D R ten plus का सर्टिफिकेशन मिल जाता है, पेंडा ग्लास का सपोर्ट दिया गया है और गेमिंग के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक की रिफ्रेश रेट और टू फोर्टी हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट भी मिलती है। So display quality price point के हिसाब से आपको अच्छी मिलती है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के कैमरास की। तो बैक साइड में आपको दो ही कैमरास मिलेंगे, लेकिन दोनों ही कमाल के हैं। पहला आपको मिलता है पचास मेगापिक्सल का, जो कि F one point eight aperture के साथ में आता है और साथ ही आपको यहाँ पर ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट भी दिया गया है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस मिलेगा, जिससे दोस्तों आप यहाँ पर बुके मोड वगैरह भी ले सकेंगे, तो ये भी अच्छी बात है। साथ ही साथ सोलह मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। रही बात वीडियो आउटपुट की दोस्तों, तो फ्रंट और बैक दोनों ही कैमरा से आप यहाँ पर मैक्सिमम फुल एच डी की वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे up to thirty F P S. हालांकि वीडियो के मामले में थोड़ा सा डिसअपॉइंट जरूर करेगा, लेकिन दोस्तों कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो स्टिल इमेजेस आपको यहाँ पर अबोव एवरेज देखने को मिल जाती हैं, यानी कि आप इसे डिसेंट कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन की परफॉर्मेंस की। तो इस फोन के अंदर आपको एक brand new seven zero two zero का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है।
AnTuTu की बात करें तो लगभग चार लाख सत्तर हज़ार के आसपास स्कोर कर जाता है। सो परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी निकाल कर देगा। साथ ही साथ आप यहाँ पर गेमिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी कर सकेंगे। वैसे इस फोन के अंदर आपको L P D R four X की रैम और U F S two point two का स्टोरेज भी दिया गया है, सो ये भी अच्छी बात है। सो ओवरऑल अगर आप इस प्राइस पॉइंट के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस वाला फोन ढूंढ रहे थे तो भी आप स्मार्टफोन की तरफ देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अब यहाँ पर पावर हाउस की। तो बैक साइड में आपको यहाँ पर छह हज़ार एम एच का एक बड़ा सा बैटरा मिलेगा। साथ ही थर्टी थ्री what charging का सपोर्ट चार्जर बॉक्स के अंदर और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट भी आपको दी गई है। तो चलिए कुछ अदर फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको मिलता है एक side mounted fingerprint sensor, three point five M M का जैक, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर जहाँ पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है। और यकीन मानिए दोस्तों, ऑडियो क्वालिटी सच में बहुत कमाल की है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको हाइब्रिड कार्ड का ऑप्शन भी मिल जाएगा, यानी कि आप एक साथ में एक फाइव जी सिम और मेमोरी कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। और रही बात यहाँ पर यूजर इंटरफेस की, तो ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर लॉन्च किया गया है। और अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर कोई भी ब्लॉटवेयर्स नहीं मिलते। साथ ही आपको एक साल का मेजर अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स भी मिलेंगे। और वैसे मोटोरोला का फोन है तो थिंकशील्ड की सिक्योरिटी भी आपको मिल जाती है। और हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन लगभग चौदह फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है, तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक भी है। सो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस फोन की तरफ डेफिनेटली देख सकते हैं। बात करें प्राइसिंग की तो आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के लिए आपको पे करने पड़ेंगे तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। बट दोस्तों बैंक ऑफर्स पर ये फोन भी आपको मिल जाएगा बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत। और फाइनली दोस्तों बात करें लिस्ट के आखिरी और one of the best option की। जी हाँ दोस्तों, ये इस प्राइस पॉइंट के अंदर आने वाला एक वैल्यू फॉर मनी फोन है, जिसे आप एक ऑलराउंडर पैकेज भी कह सकते हैं। और दोस्तों ये स्मार्टफोन है आप पोको का एक्स फाइव प्लास्टिक बिल्ड पर मिलेगा, पर दोस्तों बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है और साथ ही साथ ये फोन भी हल्के फुल्के वाटर और डस्ट प्रोटेक्शन के साथ में आता है। डिस्प्ले की बात करें तो फोन के अंदर आपको मिलती है six point six seven inches की फुल एच डी प्लस वाली super AMOLED panel, Corning Gorilla Glass three का प्रोटेक्शन, बारह सौ नीट्स की पीक ब्राइटनेस, एक सौ बीस हर्ट्ज तक की हाई रिफ्रेश रेट और दो सौ चालीस हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट। तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पर बहुत अच्छी मिल जाती है। कैमरास की बात करें तो बैक साइड में आपको यहाँ पर तीन कैमरास मिलेंगे। मेन कैमरा लगा हुआ है अड़तालीस मेगापिक्सल का, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का मैक्रो और तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर। तो कैमरा सेटअप फोन का यहाँ पर अच्छा दिया गया है। वैसे डे लाइट में फोटोज भी काफी कमाल की निकल कर आती हैं और साथ ही साथ काफी डिफरेंट मोड्स वगैरह भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। वीडियो आउटपुट की बात करें तो फ्रंट और बैक दोनों ही कैमरा से आप यहाँ पर फुल एच डी की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं up to thirty F P S. तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के परफॉर्मेंस की। तो इस फोन के अंदर भी आपको वही सेम चिपसेट मिल जाता है, six N M base Qualcomm Snapdragon six ninety five का, जो कि अराउंड यहाँ पर फोर लाख के आसपास AnTuTu पर स्कोर करता है। यानी दोस्तों आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस डिसेंट मिल जाती है। साथ ही साथ L P D D R four X की रैम और U F S two point two वाला स्टोरेज भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो परफॉर्मेंस आपको बजट के अंदर अच्छी निकाल कर देता है। वहीं पर फोन के पावर हाउस की बात करें तो बैक साइड में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, थर्टी थ्री what की चार्जिंग को फोन सपोर्ट करता है। चार्जर बॉक्स के अंदर और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट भी आपको मिल जाती है। कुछ अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको दिया गया एक side mounted fingerprint sensor, three point five M M का जैक, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स और हाइब्रिड कार्ड ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया गया है। वैसे ये फोन एंड्रॉइड ट्वेल्व पर ही लॉन्च किया गया है, लेकिन आपको यहाँ पर पोको की custom skin M I U I thirteen का सपोर्ट मिल जाता है।
वैसे आपको बता दूं कि ये smartphone up to seven five G band के साथ में आता है। सो अगर आप इस बजट के अंदर कोई एक बेस्ट स्मार्टफोन चाहते थे तो आप इस फोन की तरफ भी देख सकते हैं। बात कर ले प्राइसिंग की तो छः और एक सौ अट्ठाईस के लिए आपको देने होंगे बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। सो दोस्तों ये थे वो पांच स्मार्टफोन जो कि आपको मिल जाते हैं लगभग तेरह हज़ार रुपये की कीमत पर, और सभी के अंदर आपको बढ़िया स्पेसिफिकेशन, दमदार फीचर्स और तो और फाइव जी का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। सो आप चाहें तो इनमें से कोई भी स्मार्टफोन देख सकते हैं। सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। और दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को जरूर दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।